Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं icu mobility scale के बारे में। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि icu mobility scale किसी भी हेल्थ केयर प्रोफेशनल के लिए क्यों इंपॉर्टेंट होता है icu के अंदर। तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारा प्रीमियम कंटेंट है और बहुत सारे हम गिव अवेज हमारे चैनल पर करते रहते हैं जो कि सिर्फ एक्सक्लूसिवली अवेलेबल रहते हैं हमारे चैनल मेंबर्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, icu mobility scale के लिए जो इंटेंडेड पॉपुलेशन चूज़ की जाती है वो रहती है कि जो लोग icu में एडमिटेड रहते हैं उनको हम मानते हैं इंटेंडेड पॉपुलेशन। इसके मेथड ऑफ यूज़ की मैं बात करूँ तो कोई भी हेल्थ केयर वर्कर अगर पेशेंट की मोबिलिटी को, हाईएस्ट लेवल ऑफ मोबिलिटी को पता करना चाहता है तो वो icu mobility scale का इस्तेमाल करता है। तो दोस्तों, जो इसकी स्कोरिंग रहती है वो रहती है ज़ीरो टू टेन के बीच में। ज़ीरो मतलब लीस्ट मोबाइल है पेशेंट और टेन मतलब हाईएस्ट लेवल ऑफ मोबिलिटी वो अचीव कर चुका है। तो दोस्तों, जो इसकी स्कोरिंग होती है वो इसकी जो स्टेजेस होती हैं उससे क्लासीफाई की जाती है। तो अब बात करते हैं कि जो स्कोरिंग है वो किस तरीके से स्टेजेस के बेसिस पर डिसाइड की जाती है। तो दोस्तों, जो पहली स्कोरिंग होती है ज़ीरो, उसका मतलब होता है कि पेशेंट जस्ट बेड पर लेटा हुआ है, lying on the bed, और वो कुछ नहीं कर पा रहा है। फिर होती है पहली स्कोरिंग, जिसका मतलब होता है कि पेशेंट बेड पर बैठ पा रहा है, सिटिंग कर पा रहा है और कुछ एक्सरसाइजेज वो बेड पर ही कर पा रहा है। फिर होता है दूसरा कि पेशेंट पैसिवली उसको बेड से चेयर पर मूव किया जा रहा है। तीसरा होता है कि patient sitting over the edge of the bed. चौथा होता है कि पेशेंट को standing कराई जा रही है, पेशेंट खुद से स्टैंड हो पा रहा है। पांचवा होता है कि पेशेंट एक्टिवली अपने आप को ट्रांसफ़र कर पा रहा है बेड से लेकर के चेयर तक। छठा होता है कि वो स्पॉट मार्चिंग कर पा रहा है। सातवां होता है कि वो walking with assistance of two people, दो लोगों की मदद से वो चल पा रहा है। आठवां होता है कि पेशेंट चल पा रहा है पर एक व्यक्ति का उसको सपोर्ट लग रहा है। नवा होता है कि पेशेंट वॉक कर रहा है इंडिपेंडेंटली विथ गेट एड, यानी कि किसी स्टिक या किसी वॉकर के सहारे से वो चल पा रहा है पर इंडिपेंडेंटली चल पा रहा है। और दसवीं स्कोरिंग होती है कि पेशेंट इंडिपेंडेंटली वॉक कर रहा है विदाउट गेट एड, यानी कि बिना किसी स्टिक या बिना किसी वॉकर की मदद से पेशेंट एक्टिवली चल पा रहा है। तो दोस्तों, इस तरीके से पेशेंट की स्कोरिंग की जाती है icu mobility scale में, जिससे उसका हाईएस्ट लेवल ऑफ मोबिलिटी हम पता कर सकें। तो दोस्तों, अगर पेशेंट बिल्कुल भी नहीं चल पा रहा है या बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं कर पा रहा है, सिर्फ बेड पर लेटा हुआ है, तो उसका जो मोबिलिटी लेवल होगा वो होगा ज़ीरो। और अगर पेशेंट वॉक कर रहा है इंडिपेंडेंटली विदाउट किसी गेट असिस्टेंस के, गेट एड के, तो हम उसको स्कोर देंगे टेन। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताया icu mobility scale के बारे में, एक एक स्टेजेस आपको बताई। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.